हेलो फ्रिंट्स यदि आपने भी नगरपाली का नगर निकाय सफाई क्रमचार वर्तिफिकार 2020 के लिए फॉर्म अप्लाई किया है अभी फिलहाल आप प्रेक्टिकल डेट का इंतिजार कर रहे हैं तो आप सभी के लिए गुड नूज लेकर आएं गोड नियो जो है कि नगरपाली का सफाई क्रमचार चैन होगा मुस्किल और एक पद के लिए 63 दावेदारी जो अभी कर रहे हैं ब्यारती और प्रेक्टिकल एड्मिट इसी सब्ता है यानि कि जो आपका प्रेक्टेकल होगा वो इसी सब्ते से आपके एड्मिट कार जारी हो सकते हैं कल 22 अगस्ती सरकार ने अपनी और से प्रस्ताव रखा है हाई कोट ने कहा था कि आप हमें जवाब दें तो राजे सरकार के कुछ आला दिकारियों ने इसके लिए जवाब दिया है सरकार का पक्स दोनों मादिम से हो वर्तिफ्रिकल यानि कि इस व्रतिफ्रिकल को जो selection details मांगी गई थी कि इस vacancy को क्यों लोटरी से करवाया जाए इस पे सरकार का क्यानिन है वो जान करे हम आपको इस वीडियो के मादिम से बताएंगे कल हाई कोट में क्या लिकित में जवाब दिया गया वो details हम आपको इस वीडियो के मादिम से बताएंगे तो आपसे request है नगरफाली का वर्तिफ्रिका का यदि आपने form अबलाई किया है और अभी आप नगरफाली का वर्तिफ्रिका के लिए test news सबसे पहले प्राप्त करना चाहते हैं तो संदीब ग्यान चैनल को आप subscribe जरूर करना क्योंकि अभी friends आप दिख सकते हैं ये news कब की है तो ये आपको 22 अगस्त की news बताएगी है मंगलवार की आपको news बताएगी है और इसमें आपको बताएगी है कि राजस्तान में नगरफाली का सफाई क्रमचारी भर्तिफ्रिका के लिए बंपर आवेदन आये हैं राजी के एक सो चिंतर जो नगर निकाए हैं नगरपाले का नगर वहाँ आपको बताया गया था कि सफाई क्रमचारी के 13,184 पदोफे जो है वैकेंसी निकाली थी 17,000 पदोफे और वैकेंसी निकाली जाएगी आपकी और इसमें जो टोटल फॉर्म आपके समिट हुए हैं वो 8,49,822 पदोफे जो है ये फॉर्म आपकी जमा हुए हैं पद पड़े लिखे लोग ने भी आवेदन किया है कई B.A.M.A. कंप्यूटर डिप्लोमा धारिक हैं दरसल अनुभाव समंधित पातरता नियमों में डिल देने के चलते आवेदनों की जंग्या में बंपर इजाफा हुआ है अभी आपको पता होना है कि इसमें आवेदन क्यों बड़े हैं वह आपको यहां बताया गया है गए है अभी क्या होगा तकी और से जबाब तलब किया गया था सरकार से जबाब मांगा था कल 22 अगस्त को सरकार ने जबाब दिया है कि हम इस vacancy को lottery और practical प्रताधिसे करना चाहते हैं तो सरकार इस प्रकार vacancy को complete करवाना चाहते हैं को details वाई समझाएंगे यह हमारा विवेक है यहां से जो 300 select हो जाएंगे यहां से जो 300 select हो जाएंगे इनके admit card जारी हो जाएंगे तो इतने ज़्यादा भीड नहीं होगी लेकिन अब सरकार कहा रही है कि हमने प्रतेक अभ्यारतियों से आवेदन फीस इस recruitment के लिए लिया है तो क्यादार पर इस वेकेंजी को complete करवा जाएं क्योंकि लोटरी में कुछ इधानलिया हो सकती है इसको देखते वे कपी सारे अभ्यारतियों ने इसके लिए अंदोलन किया है कि इस वेकेंजी को लोटरी से न करवाके practical और interview के मादे में से करवाया जाएं फिलहाल सरकार इस प से पहले आपको जानकारी मिल जाएगी